मदूसुदंगर में कुछ दिन पहले एक नब विवाहित की मौत हो गए थी जसपर नब विवाहित के परीजन मदूसुदंगर पुलिस पर सुनवाई नहीं करने का और ससुराल पक्ष के नब विवाहित के हर्तिया का आरोप लगा रहे थे जिसके शिकायद मृतक की मा आशा साहु द्वारा वरिश अधिकारियों से भी की गई थी पर अब तक मधु सुदंगर पुलिस द्वारा आरोपियों की गरफतारी नहीं की गई है मामने में कोई कारिवाई ना होने की कारण एक बार फिर नवववाहिद की मा ने साथ ही नवववाहिद की मा ने इस पश्ट कहा है कि अगर मेरी सनवाई नहीं हुई और आरोपियों की गिरफतारी नहीं की गई तो मैं मधु सुदंगर थाने में जाकर आत्महत्या कर लूँगी और मेरी मौत का जमेदार मधु सुदंगर थाना प्रभारी होगा साथ ही आशा साहू ने कहा कि अगर थाना प्रभारी सही था तो मधु सुदंगर पत्रकार तोनी शह को कवरिज क्यों नहीं कर दे दिया उनका मुबाइल क्यों छूडा लिया पत्रकार को धमकी क्यों देने लगा साथ ही मृतिक की मा ने कहा कि मधु सुदंगर ठाना प्रभारी ने पैसे खाए है इसलिए हमारी सुनवाई नहीं कर रहा है वहीं हम आपको बता दें कि मधु सुदंगर के पत्रकार तोनी शहा और जिले के पत्रकारों ने मिलकर भी मधु सुदंगड थाना प्रभारी आरपी वर्मा की वरिष्ट अधिकारियों को ग्यापन दिया है क्योंकि पत्रकार टोनी शाह को कवरेज करने के दोरान थाना प्रभारी ने मोबाइल छुडा लिया था फिर पतरकार तोनी शाह के साथ थाना प्रभारी आरपी वर्मा अभधरिता करने लगे और पतरकार को जूठे केस में फसानी की धंकी दिने लगे वही गुनाजले के पत्रकारों ने ग्यापन के साथ घटना के वीडियो सीडी भी वरिष्ट अधिकारियों को दी है पर अब तक वरिष्ट अधिकारियों द्वारा मत्य सुदंगर थाना प्रभारी पर कोई कारवाई नहीं की गई है यह भी अबद्रता थे उसने कि हमने पत्रगा जैसे तैसे पत्रकार को बलाया हमने तॉनिसाय को तो उनको भी कुछमी नहीं कन de crashes कर्ने glor aur था कार को क्यों प्रश्ट कर वाया जाए उससे पूछ दॉच्छ की जाए पुलिस के दौरा वो सब कुछ बता दी के मैं इसके प्रेम करती थी थी के नहीं तो बदूलत मेरी बेटी मारी है दीरी मेरो बीटों कर दो से कम शचाहे ऊसीनल हाव कर दिया टो मैंनें अनको देख जा रहे थी आजा और लेजा हखो यह their टे vị को मैरने को आरेश्ट किया जिस वालो की वरीजिगा इज़ चान डीमरी है किसम्ता है किवे टुनी साय तो घॉल टॉल फिर ने करने दिया,अगर तो गलत नहीं था तो क्यों पॉरƠिस के रहा था नहीं आज करके not that mom लेकर not कि सब्स होले कि ताने में अपनी जान दूबे करके